बारह सौ वाट का है, काफ़ी पावरफुल moter kit है। तो ये हमारे कस्टमर का ऑर्डर था आंध्र प्रदेश से। तो ये पूरा जो है अभी ये किट हम डिस्पैच करने वाले हैं, उस वजह से मैंने सोचा कि आपको ये वीडियो दे देता हूँ। तो इस टाइप का इसका जो है हॉल सेंसर वायर और इसके फेस वायर रहते हैं। और ये रिम आप देख पा रहे हैं, ये रिम जो मोटरसाइकिल में यूज़ होती है, तो इस प्रकार की इसमें मोटरसाइकिल में रिम लगती है। तो आप देख पा रहे हैं ये रिम। तो इस टाइप का जो है ये Hub, Hub Moter है। यहाँ पे आपको अपना drum brack मिल जाता है और उस साइड से वायर का ऑप्शन मिलता है। प्लस आप देख पा रहे हैं ये थ्रॉटल मिलता है जिसमें रिवर्स और फॉरवर्ड का स्विच मिलता है, प्लस थ्री स्पीड मोड रहता है। तो इस सभी जो कनेक्शन है उस पर अपन ने सब आ, मार्किंग कर दी है, क्योंकि हमारे यहाँ से कोई भी किट जाता है तो सभी कनेक्शन पर मार्किंग कर देते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं इसमें कलर अपना मार्क कोडिंग कर दी है, जैसे ए बी सी, वैसे ही ए के सामने ए, बी के सामने बी, इस टाइप से कस्टमर को लगाना होता है। प्लस आप देख पा रहे हैं ये आउटपुट के लिए connector है ताकि बैटरी वगैरह से डिसकनेक्ट और कनेक्ट कर सकें। प्लस इसमें controller आप देख पा रहे हैं ये अपन ने Junction box लगा दिया है। प्लस ये आप देख पा रहे हैं controller में भी अपन ने कोडिंग मार्किंग कर दी है, कोडिंग से आप देख पा रहे हैं स्पेलिंग अपन ने लिख दी है ताकि कस्टमर जो है वो कनेक्शन करने में उसको समस्या ना हो। प्लस ये आप देख पा रहे हैं ये controller है सी वाई लिखा हुआ। प्लस ये थाउजेंड वाट का controller है, क्योंकि वो बारह सौ वाट की किट है तो इसमें एक हज़ार वाट का हम controller दे रहे हैं, क्योंकि हम अगर इसका वाट बढ़ाते हैं तो फिर इसकी प्राइसिंग थोड़ी बढ़ जाती है, उस वजह से अपन इसमें थाउजेंड वाट का controller दे रहे हैं। प्लस आप देख पा रहे हैं इसमें अपन ने आ, ये स्पीडोमीटर है, इसमें बैटरी लेवल भी शो करता है। इसमें अपन ने ऑन ऑफ की इंस्टॉल कर दिया है, क्योंकि कस्टमर को पूरा ओके ही करके भेज रहे हैं, बस उनको बस सीधा कनेक्शन देख के बस करना भर है। तो इस टाइप का जो है ये मीटर है, ये क्लैम्प्स रहते हैं जो बाइक में लगाने के लिए। तो ये आप देख पा रहे हैं इसमें भी अपन ने जो है पूरे कनेक्शंस जो हैं पूरे मॉनिटर करके पूरे कनेक्शंस कैसे लगने हैं वो सब चीज़ें देख के अलग अलग जिसमें connector नहीं लगे रहते उसमें भी connector लगा के अपन ने मार्किंग कर दी है। प्लस ये converter है अड़तालीस वोल्ट से बारह वोल्ट का डीसी converter. प्लस ये MCB है तिरसठ एम्पियर की MCB जो किट में हम देते हैं कस्टमर को। प्लस आप देख पा रहे हैं ये connector है, चार्जिंग connector जो हम कस्टमर को देते हैं इसके साथ, किट के साथ। तो ये जो है टोटल आइटम जो उस किट में आते हैं। तो ये loom wair भी अपन ने कस्टमर के लिए बनाई है, तो ये loom wair kit में नहीं आती है, मगर कस्टमर को क्या समस्या ना हो आगे कनेक्शन करने में, इसलिए अपन ने पूरी loom wair बना के ये कस्टमर के लिए रखी है। loom wair का आगे का साफ दिख पा रहे हैं, सभी में मार्किंग कर दी है ताकि ग्राहक को जो है कनेक्शन करने में किसी प्रकार से समस्या ना हो। तो ये आगे का हिस्सा और ये पीछे का हिस्सा है जो controller के पीछे साइड लगना है। तो इस टाइप से अपन ने इसमें भी मार्किंग कर दी है। सीधा सीधा कस्टमर को ए के सामने ए, बी के सामने बी, सी के सामने सी, डी के सामने डी, इस टाइप से जो है कनेक्शन करने हैं ताकि कस्टमर का किसी प्रकार से कोई भी थोड़ा सा भी नुकसान ना हो। तो ये है 48 वोल्ट 1200 वाट की Hub moter kit. तो दोस्तों अगर आपको ये किट चाहिए तो ये मेरा ऊपर व्हाट्सअप नंबर आप देख पा रहे हैं, व्हाट्सअप नंबर पर आप मैसेज करके इसकी पूरी आप जानकारी ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये कॉलिंग के लिए नंबर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं।
हेलो सो ये देख पा रहे हैं, ये कस्टमर के लिए जो है किट कस्टमर का ऑर्डर था हमारे आंध्र प्रदेश के कस्टमर का। तो ये किट जो है पूरा चेक हो रहा है। चेक होने के बाद मतलब पूरा जो है किट चेक करके और ये मार्किंग करके पूरा जो loom wair बनाया है कस्टमर के लिए, तो ये पूरा काम जो है हम सीधा करके कस्टमर को देते हैं ताकि कस्टमर सीधा अपनी गाड़ी में डायरेक्ट फिट कर पाए, परेशान ना हो कनेक्शन के लिए। तो अभी सभी कनेक्शन पर, अभी हम सभी connector पर मार्किंग भी करेंगे कि कौन सा connector कहाँ पे लगना है। ये loom wair का आगे हिस्सा भी मार्किंग करेंगे और loom wair के पीछे का हिस्सा भी मार्किंग करेंगे जो controller में लगेगा। तो ये आप देख पा रहे हैं ये सभी कनेक्शन जो है ये अभी हम मार्किंग करने वाले हैं। अभी ये पूरे कनेक्शन समझे जा रहे हैं कौन से किसके लिए है। ये वोल्टेज मीटर का कनेक्शन जैसे है, तो ये बड़ी पंचायत वाला काम होता है कनेक्शन समझना। मेरे को भी काफ़ी समय लग जाता है, अभी 2-3 घंटे हो गए इसको कनेक्शन को समझते समझते, मगर कस्टमर को परेशान परेशानी ना हो उस वजह से जो है अपन इसको पूरा कस्टमर को सब सेट करके देते हैं ताकि कस्टमर डायरेक्ट सीधा अपनी गाड़ी में सीधा बस connector टू connector लगाए और फुर्सत हो जाए, ज़्यादा पचड़े में ना पड़ना पड़े उसे कस्टमर को। तो इसलिए सब चीज़ें जो है ये पूरा loom wair वगैरह जो है किट में वैसे आता नहीं है, मगर हम कस्टमर को जो है पूरा loom wair के साथ दे रहे हैं ताकि कस्टमर को मतलब समझने में समय ना लग, मतलब कनेक्शन करते समय किसी प्रकार का नुकसान ना हो कस्टमर का। तो इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं ये किट जो है पूरी चेक हो रही है और सभी कनेक्शन समझे जा रहे हैं। अभी इसमें मार्किंग भी करेंगे। ठीक है दोस्तों।